अब डाउटनट ऐप पे मिलेगा आपको क्लास सिक्स से लेकर आई I T JEE तक के मैथ के साथ साथ क्लास इलेवेंथ और ट्वेल्थ के फिजिक्स और केमिस्ट्री के सभी सवालों के जवाब। बस डाउटनट ऐप से किसी भी क्वेश्चन की फ़ोटो खींचे और तुरंत पाइए वीडियो सोल्यूशन। इसलिए आज ही डाउनलोड कीजिए डाउटनट ऐप, लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको मिल जाएगा। देखिए साहब, इस वीडियो में हम आपसे बात करेंगे यूपी Polytechnic Entrance Examination 2020 के स्टूडेंट्स के लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट न्यूमेरिकल्स के part-14 के बारे में, यानी कि part-14 के बारे में। इससे पहले हमने आपके लिए ऑलरेडी 13 पार्ट अपलोड कर दिया है, तो अगर आपने नहीं देखा है तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिए गए लिंक पर क्लिक करके आप सभी पार्ट्स को लाइन बाय लाइन देख सकते हैं। इससे पहले हम इस वीडियो को शुरू करें, आप देख रहे हैं हमारा चैनल Pandey ji Technical, मैं हूं आपका दोस्त रोशन पांडे। आइए अपने इस वीडियो को शुरू करते हैं। और सबसे पहले तो आपको यही जानना चाहिए दोस्त कि हमारे चैनल पे बहुत सारी वीडियो सीरीज चलती हैं। जैसे सबसे पहले अगर हम बात करें तो mathematics most important question answer series की, अ, जो है वो वीडियो सीरीज चलती है, जिसमें हम एक क्वेश्चन डेली आपको बताते हैं, ठीक है, उस सीरीज़ में। तो उस सीरीज़ में लगभग अभी तक यानी कि आज तक लगभग हमने 30 पार्ट अपलोड कर दिया है उसका। दूसरा हमारा जो वीडियो सीरीज चलती है वो मोस्ट इंपॉर्टेंट न्यूमेरिकल्स की है, जो कि ये part-14 आप देख रहे हैं, ठीक है। तीसरी हमारी वीडियो सीरीज चलती है जो कि मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन के ऊपर रहती है, जिसमें हम कोई भी इंपॉर्टेंट टॉपिक लेके उसको डिस्कस कराते हैं। तो उसमें भी I think मैंने 8-9 पार्ट आपके लिए अपलोड कर दिया है, ठीक है। सभी की प्लेलिस्ट आपको हमारे चैनल पे मिल जाएंगी। चौथा और पांचवा छठवां ये जो चीज़ें हैं ये हम सभी चैप्टर्स को स्टेप बाय स्टेप पढ़ाते हैं, तो ये भी आपको प्लेलिस्ट मिल जाएगी। प्लेलिस्ट का नाम होगा UP Polytechnic Entrance Exam Mathematics 2020। इसी तरीके से Physics 2020 और केमिस्ट्री 2020। मैथमेटिक्स में I think मैंने जो है वो 4 से 5 चैप्टर आपका पूरा फिनिश कर दिया है, जिसमें गुणनखंड, लघुगणक, इसके अलावा घातांक एवं करड़ी, ये सारे चैप्टर लगभग हमने फिनिश कर दिया है, ठीक है। उसके बाद से जो है वो फिजिक्स में भी हमने कुछ मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन को फिनिश किया है, इसी तरीके से केमिस्ट्री में भी किया है। तो आज आपने जाना कि इतने टाइप की सीरीज चलती है हमारे चैनल पे वीडियोस की, और अगर आप देखना चाहते हैं तो डिस्क्रिप्शन में सभी प्लेलिस्ट का आपको लिंक मिल जाएगा। फिलहाल इस पार्ट में हम इस क्वेश्चन को बहुत अच्छे से डिस्कस करेंगे। क्वेश्चन आपका ये कह रहा है कि एक प्रिज्म का कोण 60 डिग्री तथा अल्पतम विचलन कोण 38 डिग्री है, तब प्रिज्म के पदार्थ का अपवर्तनांक क्या होगा। ठीक है, यानी कि प्रिज्म कोण दे दिया गया है, ए की वैल्यू दे दी गई है 60 डिग्री। ठीक है, और अल्पतम विचलन कोण डेल्टा एम बराबर दे रखा है 38 डिग्री। तो इस स्थिति में प्रिज्म के अपवर्तनांक को पूछ रहा है कि प्रिज्म के पदार्थ का अपवर्तनांक क्या होगा। तो इसके लिए एक बड़ा जो है वो सिंपल सा आपको सूत्र मिलेगा। हालांकि सूत्र को याद करना थोड़ा सा मुश्किल होगा, लेकिन अगर आप याद कर लेते हैं तो बहुत सिंपल तरीके से इस न्यूमेरिकल को आप सॉल्व कर पाएंगे। एंड इस टाइप के न्यूमेरिकल काफ़ी बार मैंने देखा है कि पूछा गया है आपके एंट्रेंस एग्जाम में। यहाँ पे आपके एग्जाम्पल के तौर पे 2008 में पूछा जा चुका है, अपडेट किया गया है यहाँ पे। तो इसके लिए आपको एक बड़ा सिंपल सा फॉर्मूला याद रखना होगा कि n equals to sine delta m plus A by two और बटे में साइन ए बाई टू। ये सिंपल सा फॉर्मूला आप ऐसे याद रखेंगे कि n बराबर sine delta m plus A by two और पूरे का बटा साइन ए बाई टू। ये फॉर्मूला अगर आप सिंपल तरीके से याद करते हैं तो इस प्रिज्म के पदार्थ का अपवर्तनांक आप निकाल सकते हैं। तो आइए हम निकालते हैं। हमको मिल चुका है ए की वैल्यू, यानी कि ए की वैल्यू 60 डिग्री हमको मिला है प्रिज्म कोण का मान, और न्यूनतम विचलन कोण डेल्टा एम का मान 38 डिग्री मिला है, और ए एन जी यानी कि एन यानी कि प्रिज्म के पदार्थ का अपवर्तनांक निकालना है। तो सिंपली हम यही सूत्र लगाएंगे कि एन बराबर sine delta m plus A by two by sine A by two. A की जगह पे और डेल्टा एम की जगह पे दोनों की वैल्यूज रख दीजिए, तो ए प्लस डेल्टा एम यानी कि 60 प्लस 38 बाई टू और बटे में साइन 60 बाई टू। ठीक है, जब इसको जोड़ेंगे तो ये हो जाएगा हमारा अंठानवे बटा दो साइन अंठानवे बटा दो, और अंठानवे का आधा कितना होता है, अंठानवे का आधा होता है आपका उनचास डिग्री। तो साइन उनचास डिग्री ऊपर हो जाएगा और बटे में साइन सिक्सटी बटा दो यानी कि दो साठ को अगर दो से काटेंगे तो तीस डिग्री हो जाएगा, तो यानी कि नीचे हमारा बचेगा साइन तीस डिग्री। अब देखिए, अब आपको क्वेश्चन में ही दे रखा है, जब भी आपको इस टाइप का क्वेश्चन देगा और कोई ऐसी वैल्यू आएगी जिसका मान आपको नहीं पता है, फॉर एग्जांपल साइन उनचास डिग्री का मान आपको नहीं पता रहता है, तो इस स्थिति में यहाँ पे वैल्यू क्वेश्चन में ही दे दिया जाएगा। तो इसकी वैल्यू 0.75 दे दिया गया है। तो हम यहाँ पे साइन उनचास डिग्री की जगह पे हम लिख देंगे 0.75 और साइन तीस डिग्री का मान आपको पता ही है एक बटा दो यानी कि 0.5, तो 0.5 हम रख देंगे और जब डिवाइड करेंगे तो हमारा निकल के आ जाएगा 1.5 आंसर। ठीक है, तो इस तरीके से आप क्वेश्चन को बहुत इजी वे में सॉल्व कर सकते हैं। अब मैं आपको कुछ वैल्यूज़ में एक्सचेंज करके दे रहा हूं और आपको हमें प्रिज्म के पदार्थ का अपवर्तनांक निकाल के बताना है। यहाँ पर 38 डिग्री की जगह पे ये भी आप जो है वो 60 डिग्री कर लीजिए। प्रिज्म कोण भी 60 डिग्री है और अल्पतम विचलन कोण का मान भी 60 डिग्री हमने जो है वो रख दिया। अब आप जो है वो एन की वैल्यू निकाल के हमें बताइए कि प्रिज्म के पदार्थ का अपवर्तनांक क्या होगा। ठीक है, एक एक बार और ध्यान दीजिए कि ए बराबर भी 60 डिग्री दिया है और डेल्टा एम बराबर भी हमने 60 डिग्री मान लिया, और इस स्थिति में आप एन की वैल्यू यानी कि प्रिज्म के पदार्थ का अपवर्तनांक निकाल के बताइए, और साथ ही साथ ये सूत्र भी एक बार कमेंट कर दीजिएगा ताकि आपको ये चीज़ें याद हो जाए। ठीक है, इस टाइप से क्वेश्चन आपका पूछा जाता है और इस टाइप से क्वेश्चन को आप याद रखेंगे। ठीक है ना, तो आशा करते हैं कि ये पूरी वीडियो आपके लिए बहुत ज़्यादा हेल्पफुल हुई होगी और सभी प्लेलिस्ट को आप ज़रूर चेक करेंगे और इस वीडियो को शेयर ज़रूर करेंगे। इस वीडियो को देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।